आप सभी के हृदय में विराजमान परमात्मा को मेरी राम राम। राम रूपी इस सरोवर की सुंदरता का वर्णन तुलसीदास जी ने अभी बहुत गहराई के साथ किया, दिव्यता के साथ किया, सुंदरता के साथ किया। और अब वे इस सुंदरता के वर्णन में आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के साथ साथ ही अब थोड़े से इसके डरावने दृश्य भी आपके सामने आने वाले हैं। अभी तक तो बताया कि इस राम रूपी अमृत सरोवर में चारों तरफ क्या-क्या सुंदर चीज़ें हैं। अब सुंदर है तो उसके आसपास कुछ असुंदर भी घिर आएगा ही, स्वाभाविक है। खेत होता है, खेत में फसल होती है, तो फसल के साथ खरपतवार तो उग ही आती है ना। अब ऐसी ही खरपतवार का भी वर्णन तुलसीदास जी कर रहे हैं, क्योंकि जो भी सुंदरतम है वह इस राम कथा में है, और जो इस सुंदरतम से वंचित होने वाले तत्व हैं, ऐसे अभागे और बेचारे लोग हैं जो इस राम कथा के रस का, अमृत का स्वाद नहीं चख सकते, उनकी भी मजबूरियों का जिक्र यहाँ पर तुलसीदास जी ने किया है। ऐसी बात नहीं कि उनको भूल गए हैं, उनको छोड़ दिया है। ऐसे हैं बहुत से जो कहते हैं वक्त ही नहीं मिलता भगवान का नाम लेने का, या उस राम की राह में जाने का हमारे पास तो वक्त ही नहीं है, बिल्कुल समय नहीं है। ज़िंदगी इतनी मसरूफियत में है कि कौन उस राम को भजे। ऐसे अभागों का भी तुलसीदास जी ने यहाँ वर्णन किया है। तो पहले अब उस सरोवर के आसपास की थोड़ी सी सुंदरता जो बच गई है कहने में, उसका भी हम रसपान कर लेते हैं। भक्ति निरूपण विविध विधाना, क्षमा दया दम लता बिताना। अब सरोवर है, सारी चीज़ें बता दी तुलसीदास जी ने, तो लताओं के झुंड भी तो होंगे ना उस सरोवर के चारों तरफ। राम सरोवर के चारों तरफ कौन सी लताएं हैं, किस चीज़ की लताएं हैं? क्या कहते हैं? भक्ति निरूपण विविध विधाना, विभिन्न प्रकार की जो भक्तियां हैं, अनेक प्रकार की भक्ति होती हैं।
और उन प्रकार की भक्तियों का यहाँ पर तुलसीदास जी ने लताओं के साथ साम्य स्थापित किया है। और क्षमा, दया, दम नियम जो होते हैं, क्षमा, दया, इन सब चीज़ों की लताएं इस राम सरोवर के चारों तरफ बिखरी हुई हैं, झुंड के झुंड हैं इन लताओं के। अब क्या है, फूल भी हैं वहाँ। अब फूल किस चीज़ के हैं? समजम नियम फूल। फूल क्या हैं? ये जो नियम, ध्यान, साधना, तपस्या, ये फूल हैं इस सब के। तो फल क्या है भाई? फल बताते हैं, फल ज्ञाना। और इन फूलों के बाद जो प्राप्त होती है, ज्ञान की का जो प्राप्ति होती है, वो ज्ञान ही इसका फल है। चलो फल भी मिल गया, और अब उस फलों का रस कैसे पाए हम? तो रस क्या है? इन फलों का रस क्या है? हरिपद रति रस वेद बखाना। कहते हैं वेद बखाना, वेद बखान करते कहते हैं कि ये जो फल है, इस फल का रस क्या है? श्री हरि के चरणों में प्रीति ही इसका रस है। नियम, साधना, तप, तपस्या, ये फूल हो गए। अब फूल के बाद फल लगता है, तो ज्ञान का फल लगा। अब जब फल का रसपान करना है तो क्या है? भगवान के चरणों में प्रीति ही, प्रेम ही, श्रद्धा ही वह रस है इस फल का। देखो कितनी, कितना खूबसूरत खांचा खींचा है तुलसीदास जी ने। ऐसा कि जो जब भी आप फल खाएंगे उसका रस आपके भीतर उतरेगा, उसकी जिह्वा उस रस का स्वाद करेगी, तो आप तुलसीदास जी की ये पंक्तियां नहीं भूल सकते कि श्री हरि के चरणों में जो प्रीति है वही वास्तव में रस है। और कथा अनेक प्रसंगा, तेह सुख पिक बहु बरंग विहंगा। अब पिछले प्रसंग में मैंने एक पंक्ति छोड़ दी थी ऊपर, जानबूझकर छोड़ी थी, क्योंकि उसका साम्य इसके साथ बैठता है। वो पंक्ति क्या थी? संत सभा सौ चहु दिशि अमराई, श्रद्धा ऋतु बसंत समगाई। अब उस सरोवर के चारों तरफ आम के बाग हैं, तुलसीदास जी कह रहे हैं। कौन है वे आम के बाग? संत सभा, संतों की जो सभा है वो सभा नहीं है, तुलसीदास जी कह रहे हैं, ये तो अमराई है, आमों के बाग हैं संतों की सभा। और आमों के बाग में जानते हैं क्या होता है?
आमों के बाग में कोयल और तोते इत्यादि मधुर गीत गाने वाले पक्षियों की भरमार होती है। तो क्या होता है? तेह सुख पिक बहु बरंग विहंगा, बहु अनेक प्रकार के रंगों के विहग माने पक्षी उस अमराई के अंदर गीत गाते हैं। और क्या है? श्रद्धा ऋतु बसंत समगाए। और वसंत ऋतु क्या है इस अमराई की, इस आम के बाग में जो वसंत ऋतु आती है, कौन सी है वो वसंत ऋतु? श्रद्धा ही वह वसंत ऋतु है। श्रद्धा से बड़ी वसंत की ऋतु कोई हो ही नहीं सकती। और उस वसंत ऋतु में जो गा रहे हैं कोयल और तोते, और कथा अनेक प्रसंग, वो क्या है कि राम कथा के अंदर, रामचरितमानस में अनेक बहुत सारी कथाएं हैं और बहुत कथाएं। तो वो बहुत सारी कथाएं क्या हैं? तुलसीदास जी कह रहे हैं वो बहुत सारी कथाएं ऐसी हैं, उन्हें ये मानो कि जैसे वे बहुत सारे तोते और कोयल हों और इत्यादि मधुर गीत गाने वाले पक्षी हों। वन की शोभा कब होती है? जब मधुर स्वर में गीत गाने वाले पक्षियों की वहाँ भरमार होती है और विभिन्न प्रकार के रंगों के पक्षी हों, तो ही तो वन की शोभा है ना। तो इस जो राम सरोवर के चारों तरफ आम का वन है, उसमें जो ऋतु है वो श्रद्धा ऋतु है। और विभिन्न प्रकार की जो यहाँ पर अन्य कथाएं हैं इसके अंदर, वो मानो विभिन्न प्रकार के सुंदर पक्षी हैं जो मधुर स्वर में गीत गा रहे हैं। पुलक वाटिका बाग बन सुख विहंग बिहारो। और कहते हैं कि जो पुलक, अब इस वाटिका में आप चले गए, संतों की अमराई है, फूल लगे हैं, फल लगे हैं, श्रद्धा की वसंत ऋतु आई हुई है, विभिन्न कथाओं के तोता और कोयल मधुर गीत गा रहे हैं, तो मन पुलकित होगा या नहीं होगा? होगा ना। तो जो पुलक भीतर उठेगी, अंदर एक रोमांच जगेगा, वह क्या है? पुलक वाटिका बाग वन। ये जो बाग और वन है ना, यही तो पुलक और वाटिका है। पुलक जो हो रही है वो बाग है, कहते हैं ना मन बाग बाग हो उठा, ये पुलक। सुख विहंग विहारू, और उस पुलक से जो सुख प्राप्त हुआ वो मानो यहाँ पर विहार करने वाले, घूमने वाले विभिन्न प्रकार के पक्षी हैं। माली सुमन, तो माली भी होगा कोई इस बाग का, जब इतना सुंदर बाग है, माली पर तो ध्यान ही नहीं गया। तो तुलसीदास जी कहते हैं हाँ माली भी है इसमें। इस राम के अमृत सरोवर के चारों तरफ जो बाग है, उस बाग का माली कौन है? सुमन। सुमन माने सुंदर मन।
फूल को भी सुमन कहते हैं ना, और सुमन क्या है? सुंदर मन, सुमन। ये जो सुंदर मन है यही माली है। कुमन को नहीं कहा, बुरे मन को नहीं कहा, सुंदर मन। सुना होगा ना आपने गीत, मन ही देवता मन ही ईश्वर, मन से बड़ा न कोय, मन उजियारा जब जब फैले जग उजियारा होए। तो जो मन है ना, जब सुंदर हो जाता है तो ये माली के समान काम करता है, संवारता है भीतर की बगिया को। माली सुमन स्नेह जल, और वो क्या है, जल कौन सा है फिर यहाँ पर? स्नेह का, प्रेम का जल। और ये जल किसको सींचता है? सींचत लोचन चारु, ये जो सुंदर आंखें हैं इनको सींचता है। कहना क्या चाह रहे हैं तुलसीदास जी कि जब भी हम राम कथा सुनते हैं तो सुनते सुनते आंखों से आनंद के अश्रु की धाराएं बहने लगती हैं। तो ये आनंद के अश्रु क्या हैं कि वो जो सुंदर मन रूपी माली है, उस माली ने जिस जल से इस बगिया को सींचा, उससे जो पुलक उठी, उस पुलक के उठने से ये जो जल है ये आंखों को सींचने लगा। अब देखो, आंखें तृप्त होती हैं। राम की कथा सुनते सुनते जब आंखों से अश्रु बहते हैं तो वे जो अश्रु हैं वो आंखों को सींचते हैं, पवित्र करते हैं, कोरा करते हैं, साफ करते हैं, निर्मल करते हैं। नयनों का जो मल है वो सारा बाहर बहा देते हैं, क्योंकि राम की ऊर्जा उस जल से मिलकर आंखों को धो डालती है, साफ कर डालती है, प्रक्षालित कर देती है। जे गावही यह चरित्र संभारे, तेह एही ताल चतुर रखवारे। अब भैया तालाबों की तो बड़ी रखवाली करनी पड़ती है, अगर रखवाली नहीं करेंगे तो लोग गंदा कर देंगे तालाब को आके। तो कहते हैं इस राम कथा रूपी सरोवर के रखवाले कौन है, फिर रक्षक कौन है? जे गावही यह चरित्र संभारे, जो बड़े संभाल के श्री राम के इस चरित्र का गायन करते हैं, गा रहे हैं। भगवान राम के चरित्र को जो गा रहे हैं वही इस राम सरोवर के रखवाले हैं, वही तो रक्षा कर रहे हैं। कितने कितने युगों तक कितने गायक, संतजन, कथावाचक राम का गान गा रहे हैं, बड़ा संभाल कर, साध कर वे राम के चरित्र को संभाले हुए हैं, रक्षा किए हुए हैं इसकी। और इसीलिए आज रोम रोम में राम समाया हुआ है। किसके कारण से? इन्हीं रखवालों के कारण से, जिन्होंने रक्षा की राम कथा की, राम कथा को हमारे लिए जीवंत और सुवासित और ताज़ा रखा हमेशा। यही तो रखवाले हैं।
सदा सुनहि सादर नर नारी, और जिसको सभी नर नारी बड़े आदर और प्रेम के साथ सुनते आए हैं। और कौन है ये सुनने वाले नर नारी? कहते हैं उसके लिए तुलसीदास जी, तेहे सुरबर मानस अधिकारी। मानस अधिकारी वे ही इस ramcharitmanas को सुनने के सुंदर अधिकारी हैं, जो कि क्या हैं, ते ही सुरबर, जो कि देवता रूप हैं। जिस समय हम राम कथा सुन रहे होते हैं और सुनते सुनते लीन हो जाते हैं, डूब जाते हैं, खो जाते हैं, बह जाते हैं, उस समय हम नहीं सुन रहे होते। आप ये मत समझिए कि आप सुनकर राम कथा को आनंदित हो रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि हम जो 10-15 मिनट एक घंटा राम कथा सुन लेते हैं, उसके बाद जैसे ही राम कथा से उठते हैं सब भूल भाल जाते हैं। फिर वही सब, जैसे कि काई वाले तालाब के भीतर एक लाठी मारो तो काई फट जाती है और फिर थोड़ी देर में फिर वो ढक देती है जल को। तो बिल्कुल ऐसा ही है राम कथा, ये तभी तक थोड़ी बहुत देर तक ही याद रहती है जब तक सुनते हैं, उसके बाद सब गायब। तो जितने समय में सुनकर हम आनंदित हो रहे हैं, उस समय तुलसीदास जी कह रहे हैं ये देवता हैं जो सुन रहे हैं, हम नहीं सुनते सच में। हमारे भीतर दोनों विद्यमान हैं, देवता भी और राक्षस भी। तो जब राम कथा का हम श्रवण करते हैं तो भीतर के देवता जागृत हो जाते हैं, सक्रिय, एक्टिवेटेड, एक्टिव हो जाते हैं। वो कानों में आवाज पड़ रही है ना देवताओं के राम के नाम की, तो देवता सक्रिय हो जाते हैं और हृदय के अंदर रहने वाले सारी देवी देवता आके उस राम कथा को सुनते हैं। तो क्या होता है, जब जाग गए देवता भीतर के, देवी देवता जाग गए, तो हमारे भीतर का एक ऑरा बदल जाता है। हम नहीं सुन रहे होते, हमारे माध्यम से वे देवी देवता सुन रहे होते हैं। और जिन्होंने हर समय अपने भीतर राम नाम का अवलंब धारण कर लिया, हर समय उनके भीतर सदा ये देवी देवता जागे ही रहते हैं और वे संत लोग होते हैं, संत जन होते हैं, साधु जन। वह प्रत्येक व्यक्ति जिसने अपने भीतर हर समय राम नाम को जीवंत रखा हुआ है, उसके भीतर ये देवता सदा जागे रहते हैं। और इसीलिए आपने सुना होगा ना, कईयों के लिए क्या कहा जाता है कि वह तो देवता स्वरूप मनुष्य है, वह इंसान नहीं, वो तो फरिश्ता है। क्यों? क्योंकि उसने हर समय अपने भीतर राम को जगाया हुआ है। उसके मन मंदिर में राम सदा जागे हुए हैं, राम कथा सदा गूंज रही है, उसके साथ साथ चल रही है। तो इस कारण से देवी देवता भी जागे हुए हैं।
अब क्या है, अब दुष्टों की बारी आती है जी। सरोवर के चारों तरफ बुरी आत्माएं भी आ रही हैं। तो आइए अब बुरी आत्माओं के विषय में तुलसीदास जी क्या कह रहे हैं जानते हैं हम। अति खल जे विषय बग खागा, कहते हैं जो बहुत दुष्ट व्यक्ति हैं, स्वभाव के पापी हैं और जिनकी बुद्धि भ्रष्ट हो चुकी है, ऐसे जो व्यक्ति हैं, अति खल जे विषयी बग कागा, और वो जो विषय के अंदर सने हुए हैं, ऐसे बगुले और कोवे, वो भी यहाँ पर हैं। ईसर निकट जाही, निकट न जाही अभागा, और क्या है अभागा, उनको अभागा कहा है। यही सर निकट न जाही अभागा, जो कि इस सरोवर के निकट जाते ही नहीं है, वो ऐसे अभागे हैं। कितने प्रकार के पक्षी इस राम के अमृत सरोवर के अंदर डुबकी लगा रहे हैं। कहते लेकिन जो विषयों में सने हुए दुष्ट लोग हैं, जो बगुले और कागा के समान हैं, गौओं के समान हैं, वो इस सरोवर के निकट फटकते ही नहीं, जाते ही नहीं, ऐसे अभागे हैं वो। संबुक भेक सेवार समाना, इहा न विषय कथा रसनाना। कहते हैं वो क्या है, जैसे कि घोंगे, जोक, मेंढक, ये सब है ना, इनके समान हैं, जिनको वहाँ पर अपने यहाँ न विषय कथा रसनाना, जिनको यहाँ पर अपनी रुचि की कोई कथा नहीं मिलती, अपनी रुचि का कोई भोजन नहीं मिलता। विषय वासनाओं को बढ़ाने वाली, उत्तेजना देने वाली कोई कथा राम कथा में नहीं है। ऐसा कोई प्रसंग नहीं है कि जिसे सुनकर आपकी काम वासना भड़कने लगे। तो जब ऐसा कोई प्रसंग है ही नहीं तो दुष्ट लोगों का कोई इंटरेस्ट ही नहीं आता इसमें। अक्सर लोग क्या कहते हैं, अरे क्या बोरिंग बातें करता रहता है वो तो, जब देखो राम की कथाएं बोर करता है हर समय, ऐसा कहते हैं। उनके लिए बड़ा बोरिंग एपिसोड है ये चलना राम का। कहते हैं यार कोई इंटरेस्ट नहीं है हमारा, इससे अच्छा तो क्लब में जाओ, वहाँ ढम ढम डीजे वगैरह चल रहा होगा, नाचेंगे कूदेंगे, वहाँ है असली रस। तो तुलसीदास जी कहते हैं जो ऐसे विषय वासनाओं में फंसे हुए लोग हैं, यही सर निकट न जाही अभागा, वे अभागे सरोवर के निकट आते ही नहीं हैं। जहाँ सत्संग हो रहा हो वहाँ से दुष्ट लोग किनारा करके ही निकल जाते हैं कि चलो यहाँ से पतली गली से निकल लो भैया।
रामकृष्ण परमहंस कहा करते थे अक्सर कि मेरे पास जो लोग श्री हरि की कथा सुनने आते हैं, कथाओं में जिनका रस है, वो कई बार अपने मित्रों को भी साथ ले आते हैं कि चलो तुम भी थोड़ी सी राम कथा सुन लेना। तो कहते हैं उनके मित्र मजबूरी में आ जाते हैं और जब मैं श्री हरि की कथा का वर्णन करना शुरू करता हूँ या कोई कीर्तन शुरू करता हूँ तो उससे पहले ही वो उठ जाते हैं और अपने मित्रों से कहते हैं कि हम जरा घूम कर आ रहे हैं, आते हैं ना तब तक तुम सुनो राम की कथा, हम आते हैं भी घूम के गंगा किनारे से। वो घूम के आना क्या है कि पान बीड़ी तमाकू खा के हम आते हैं, तब तक तुम सुनो, फिर तुम्हारे साथ वापस लौट जाएंगे। तो इन्हीं लोगों के लिए तुलसीदास जी कह रहे हैं कि अति खलजे विषय बग कागा, एहि सर निकट न जाही अभागा, शंभुक भेक सेवार समाना, इहा न विषय कथा रसनाना। यहाँ पर उनके मन की विषय वासनाओं के लिए कोई कथा नहीं है, तो इसलिए उनका रस भी पैदा नहीं होता, रामकथा के निकट ही नहीं आते वे। तेह कारण आवत ही है हारे, इसी कारण से आवत ही है हारे, यहाँ आने से उनका मन हार जाता है, वे बेचारे अपने मन के द्वारा हरा दिए जाते हैं। उनका मन कहाँ जाता है? जहाँ नौटंकी हो रही हो, स्वांग हो रहा हो, कोई बाई नाच गाना दिखाती हो, तो उनका मन तो वहाँ जाकर रमता है, प्रसन्न होता है। तो यहाँ आने की बात सुनते सुनते ही उनका मन हार जाता है। कहते हैं ना, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। मन कहता नहीं भैया वहाँ नहीं जाना यार, बड़ा बोर होंगे सत्संग में, बस वही आत्मा परमात्मा की बातें, अब व्हाट्स ए बोरिंग ना यार, छोड़ो नहीं जाना। तो तेही कारण आवत ही हारे, कामी काक बलाक बेचारे। वो बेचारे क्या हैं? वो कामना के मारे हुए कोवे और बगले हैं, विषय वासनाओं के मारे हुए। कोवे और बगले ही क्यों कहा है बार बार, जो विषय वासनाओं के मारे हैं? क्योंकि कोवे की दृष्टि सदा मांस पर रहती है कि कहाँ मांस खाने को मिल जाए, और कहीं दृष्टि नहीं होती। सारा दिन कौवा अपनी नज़रों से केवल मांस को ढूंढता रहता है और बगुला शिकार को ढूंढता रहता है। तो जब सारी दृष्टि ही शिकार करने में है, मांस दूसरे को सताने में है, मारने में है, तो राम में रस कहाँ से पैदा होगा? मन वहाँ रमेगा ही नहीं ना, मन तो वहीं जाता है जहाँ उसका रस हो। और विषय वासना वालों के लिए यहाँ कोई रस नहीं है, तो इसलिए वो इस ओर आते ही नहीं।
तेही कारण आवत ही हारे, कामी काक बलाक बिचारे, आवत एही सर अति कठिनाई। आवत एही सर, इस सरोवर पर, ये जो अमृतसर है, इस अमृतसर पर आने के लिए आवत यही सर अति कठिनाई, उनको बहुत कठिनाई है, बहुत मुश्किलातों से उनको गुजरना होता है। कैसे वो आप आए यहाँ? मन तो आने ही नहीं दे रहा, मन ही तो है जो कहीं लेकर जाता है आपको। सामान्य बोलचाल में हम क्या कहते हैं कि भाई बड़ा मन कर रहा था आपसे मिलने का, चले आए। बड़ा मन कर रहा था चाट पकौड़ी खाने का, तो आ गए चाट पकौड़ी खाने। बड़ा मन कर रहा था सिनेमा जाने का, बड़ा मन कर रहा था ये करने का, बड़ा मन कर रहा था वह करने का। तो मन कर रहा था तभी तो गए ना, तो कौन लेकर गया? मन लेकर गया ना। सोचिए, हजार हजार काम जो हम करते हैं, हर बार क्या कहते हैं कि आज ये खाने का बड़ा मन कर रहा है, आज ये पीने का बड़ा मन कर रहा है। तो कौन है वो मन? वही तो सूत्रधार है, वही तो नरेटर है, वही तो ऑपरेटर है जो चला रहा है। वही मना कर देता है कि नहीं जाना भैया, राम कथा के पास मत जाओ, वहाँ पर बड़ा खतरा है। कहते हैं भगवान महावीर एक जगह अपनी अमृतवाणी बरसा रहे थे, तो एक चोर ने अपने बेटे से कहा कि बेटा सुन, वहाँ पर जहाँ भगवान महावीर सत्संग करते हो उस तरफ मुड़ के भी मत देखना, वो बड़ी खतरनाक जगह है, भूल कर भी उस तरफ मत देखना, क्योंकि अगर तूने उस तरफ भूल कर भी देख लिया तो मारा जाएगा। कहते राजा के सिपाहियों से हमें कोई डर नहीं है, ये जो पहरेदार हैं ये तो उनसे तो हम खेलते हैं दिन रात, इनसे कोई खतरा नहीं है। असली खतरनाक आदमी तो ये महावीर है। अगर इसको तूने एक बार देख लिया, इसकी तरफ एक नज़र भी डाल ली, तो फिर फिर बचना मुश्किल है। और कहते हैं कि जिस काम से रोका जाए वही किया जाता है। तो चोर के बेटे ने एक बार कहा, जरा देख ही लें, जिसके लिए मेरे पिता रोकते हैं उन भगवान महावीर को एक बार सुन ही लिया जाए। उसने सुना और गया काम से। फिर कहाँ चोर रहा वो, सब कुछ बदल गया। तो मन बहुत चालाक और सावधान है। मन जानता है कि अगर मैंने इंसान को ज़रा सा भी राम की तरफ भेज दिया तो फिर ये मेरे हाथ से गया।
फिर ये मेरा सुनेगा नहीं, मेरी कोई बात, मेरा कहा नहीं मानेगा। तो इसलिए मन ने ऐसी लगाम कसी हुई है इंसान की बुद्धि पर, उसके जहन पर ऐसा काबू किया हुआ है, ऐसी सवारी की हुई है। मन ऐसा सवार है, हम घोड़े हैं और मन हमारा सवार है। वो मन ऐसा घुड़सवार है कि जहां हमारी लगाम मोड़ता है वहीं ले जाता है और राम की ओर वो जाना ही नहीं देता। कहता है राम के सरोवर पर इस घोड़े को वो पानी पीने ही नहीं देता। कर लो क्या करोगे। आवत यही सर अति कठिनाई, राम कृपा बिनु आई न जाए। और कहते हैं सुनो, जब तक राम की कृपा नहीं होगी ना, इस सरोवर पर ना आप पानी पी सकते हो ना डुबकी लगा सकते हो, आ ही नहीं सकते, आना ही मुश्किल है। और वो आया कब हो सकता है? राम की कृपा से। राम कृपा बिन सुलभ न सोए। वही बात यहाँ कह रहे हैं कि राम कृपा बिन आई न जाए, बिना उसकी कृपा के तुम यहाँ आ ही नहीं सकते। बहुत आवश्यक है राम के द्वार पर जाने के लिए, हाजिरी लगाने के लिए इंसान का कदम बढ़ा लेना, क्योंकि मन नहीं जाने देगा। और ये राम की कृपा से ही होता है। राम का बुलावा आ जाए, राम का न्योता आ जाए तो ही आप जा सकते हैं। और उनका न्योता कैसे आए? है ना बड़ी उल्टी बात। मन आपका जाने ना दे राम के पास, राम के पास से न्योता आए तो आपको सुनाएगा कौन? मन ही तो सुनाएगा। तो इसीलिए अपने मन के बीच में खुद को आकर खड़ा होना है। यहाँ ये रहस्य है। आपके विवेक को जो हमेशा के लिए आपके मन ने मार दिया है, उस विवेक को जगाना होगा। भीतर की जो चेतना है, जो कॉन्शियस है, वो जब जागेगी तो मन के कान खड़े होंगे, तो मन डरेगा। तब आप राम से प्रार्थना कर पाएंगे, निवेदन कर पाएंगे कि वह आपको उस सरोवर पर आने की अनुमति प्रदान करे। और जब उसका हुक्म होगा तो आपका जाना भी हो जाएगा। अब ये कैसा है रास्ता राम के सरोवर तक जाने का, ये भी जान लीजिए। बहुत कठिन है डगर पन घट की, आसान नहीं है जाना। कैसे भर लाऊं मदवा से मस्ती, बहुत मुश्किल है यहाँ मस्ती भर के लाना। क्यों? क्योंकि कठिन कुसंग, इस रास्ते पर बढ़ने से पहले जो इंसान को उसके मन ने बहुत बुरे रास्तों पर धकेला हुआ है, कठिन कुसंग, बुरी संगत में। और वो बुरी संगत का रास्ता कैसा है? कुपंथ कराला, बड़ा भयानक है ये बुरा रास्ता, भयानक।
भयानक क्यों है? क्योंकि वो आपको विषय वासनाओं में ही उलझाए हुए है और कुछ सोचना ही नहीं देता ना। पूरी जिंदगी को उसने सिर्फ और सिर्फ पैसे पर लाकर केंद्रित कर दिया है, विषय वासनाओं पर। तिनके वचन बाघ हरि ब्याला, और उनके वचन कैसे हो गए हैं ऐसे लोगों के जिनका रास्ता बहुत भयानक हो गया है और जो बुरे रास्तों पर चल रहे हैं, कुसंग के रास्तों पर हैं, कुसंगति में पड़े हुए हैं, उनके वचन कैसे हो गए हैं? हिंसक। वो जब बोलते हैं मुंह से हिंसा ही करते हैं। तिनके वचन बाघ हर प्याला, शेर बाघ और सांप की तरह उनके वचन हो गए हैं जो जहर ही उगलते हैं, हिंसा ही करते हैं, नशे में चूर हैं, बुरे रास्ते पर चल रहे हैं। मैं एक बार एक व्यापारी के पास कुछ सामान खरीदने गया तो व्यापारी अपनी दुकान में बैठा था, आदेश दे रहा था अपने लड़कों को। तो उसने अपने लड़के से कहा जो सेवा में था कि भाई जरा पानी वानी लेकर आ। वो लड़का पानी लेकर आया, उसके हाथ से गिलास गिर गया, कांच का गिलास था, टूट गया। अब टूटते ही वो जो लाला था, वो जो सेठ जी थे, वो सेठ जी कैसे थे? कठिन कुसंग कुपंथ कराला, बुरी संगत में रहते होंगे, बुरा रास्ता था उनका भयानक, और उनकी वाणी कैसी थी? जैसे सांप का जहर, ऐसी हिंसक वाणी। तो जैसे ही उनके नौकर से गिलास टूटा और उन्होंने तो उसको जो गालियां देनी शुरू की, नौकर डर के मारे कांपने लगा, सहम गया, और गालियों पे गालियां बौछार, ऐसी गालियां कि सुनने वाला शर्म से पानी पानी हो जाए, सिर झुक गया हमारा ऐसी गालियां सुनकर जब वो नौकर को दे रहे थे। नौकर को उन्होंने और दूसरे काम के लिए भगा दिया। मैंने उनसे कहा, मैंने कहा सेठ जी, ये जो नौकर है ना जिसको आपने इतनी गालियां दी हैं, ये मन ही मन में आपके सर्वनाश की कामना कर रहा है। दुआएं तो आपको दे ही नहीं रहा होगा, पक्की बात है, मजबूर है, बेबस है बेचारा। और मैंने कहा गरीब को ना सताइए, कहा है ना, निर्बल को ना सताइए ताकि मोटी हाय, मुई खाल की खा सार सो सांस भस्म हो जाए। कि पता नहीं कौन सी हाय लग जाए और आपका सच में सर्वनाश हो जाए, तो मत दो गाली। ये सांप जैसे जहरीले वचन, शेर बाघ जैसी हिंसा वचनों की ना करें। और मैंने कहा एक दूसरी बात भी सोचें, वो तो भगवान राम की कृपा है, परमात्मा की कृपा है कि उसने आपको सेठ बना दिया। मानकर चलो आपका ही बच्चा ऐसे किसी दुकान में काम कर रहा हो और उसका मालिक आपके बच्चे को ऐसी गालियां दे, तो आपके बच्चे पर क्या बीतेगी या आप पर ही क्या बीतेगी? अगर आप इस नौकर की जगह होते और ये नौकर आपकी जगह होता और आपको ऐसी गालियां दे रहा होता, आप पर क्या बीतती? सोचता ही नहीं ना मनुष्य। जिनके वाणी पर विषैले वचन हैं, कड़वे वचन हैं, जहरीले बाण हैं, जो सिर्फ जहर उगलना जानते हैं, ऐसे लोग ये कभी सोचते थोड़ी ना है। दूसरे के दिल पे क्या गुजरेगी ये एहसास था, ये एहसास ही नहीं होता कि हमारी गाली का दूसरे के दिल पर क्या असर पड़ेगा, वो कैसे जार जार होकर रोएगा हमारी गाली सुनकर। फर्क नहीं पड़ता क्योंकि भीतर जहर भरा है। तो जो राम के पथ पर नहीं बढ़े हैं वे ऐसा ही जहर उगलते हैं। क्या करें, मजबूरी है उनकी, क्योंकि जीवन भर कुसंग मिला, वो बुरा और भयानक रास्ता मिला, जैसे लोग मिले सफ़र के वो भी ऐसे ही हैं। तो जब तक वो राम के सरोवर पर जाकर जलपान नहीं करेंगे, अमृत छकेंगे नहीं, तब तक भीतर का जो माली है, वो जो सुंदर मन है, वो इनके हृदय के बगीचे को संवारेगा भी नहीं। कठिन कुसंग कुपंथ कराला, तिनके बचन बाग हर व्याला, गिरी कारज नाना जंजाला, ते अति दुर्गम सैल बिसाला। और क्या हैं ये लोग? ये कहते हैं हम क्यों नहीं जा पाते राम के श्री चरणों में, या ईश्वरीय भक्ति में हम क्यों नहीं जा पाते? जब इनसे पूछो तो ये अपनी मजबूरी बताते हैं। क्या कहते हैं? गृह कारज नाना जंजाला, ये घर गृहस्थी के इतने काम हैं, इतने जंजाल हैं, मरने की फुर्सत नहीं, कैसे हम कैसे हम उसका नाम जप लें? फुर्सत भी तो हो, वक्त भी तो मिले। और उनके लिए क्या है? ते अति दुर्गम सैल बिसाला, उनके मार्ग में जो घर गृहस्थी का जंजाल है, जैसे बड़े बड़े पहाड़ हों, इन पहाड़ों को ही वो चढ़ नहीं पाते हों, तो पहाड़ के उस तरफ जो राम का अमृत सरोवर है वहाँ कैसे पहुँचे? पहाड़ की तरह उनके घर गृहस्थी के जाल हैं, ऐसा वे लोग कहते हैं। अब उस कहने का भी उदाहरण सुन लीजिए। एक व्यापारी मित्र है मेरे, वो प्रतीक के रूप में है सिर्फ जो मैं बता रहा हूँ, वो सारे व्यापारी दुकानदार सब उसी कैटेगरी में आ गए। उनको मैं पिछले दस साल से, दस सालों से निमंत्रण दे रहा हूँ कि मेरे घर आओ, छत पर बगिया है राम जी की, वहाँ बैठकर एक प्याली चाय पियेंगे, कुछ थोड़ा सा सत्संग करेंगे, आइए। दस सालों से उनको आने का समय नहीं है। वो कहते हैं घर गृहस्थी के इतने जंजाल है, कैसे आ जाऊं, काम धंधे के इतने जंजाल हैं, कैसे आ जाऊं, पहाड़ जैसे जंजाल। मैंने कहा क्या है बताइए, आप दिनचर्या बताइए। तो उन्होंने कहा सुबह उठता हूँ मैं नौ बजे, उसके बाद नहाया धोया, नाश्ता किया, दुकान पर आ गए। दुकान पर आने के बाद दस बजे दुकान आता हूँ, दस से ग्यारह एक घंटा दुकान खोलने में लग जाता है। मैंने कहा एक घंटा क्यों लग जाता है, आपकी तो उतनी बड़ी दुकान भी नहीं है। बोले अरे दुकान का जो सारा सामान है वो पहले सड़क पर जो मैंने सरकार की दस पंद्रह फुट की जगह कब्जाई हुई है उस पर सारा फैलाना होता है। मेजें निकालनी होती है, फोल्डिंग फोल्डिंग मेज बाहर रखता हूँ पटरियों पर, वो दुकान का सारा सामान वहाँ लगाता हूँ। तो पंद्रह फुट जगह जो सरकारी जगह घेरने में मुझे लग जाता है एक घंटा, और बाकी सब दुकानदारों को भी लगता है, वो भी सब यही करते हैं। एक घंटा लग गया इसमें। अब ग्यारह बजे मेरी दुकान सज के तैयार, उसके बाद रात नौ बजे तक मुझे फुर्सत नहीं होती, इतना काम होता है, इतना काम दुकान पे। ग्राहक आ रहे हैं, सामान दे रहा हूँ, ग्राहक आ रहे हैं, नौकर चाकर हैं लगे हुए हैं। अब नौ बजे फुर्सत मिलती है जब दुकान बढ़ाता हूँ, उसके बाद फिर एक घंटा वो सामान अंदर रखने में लगता है जो सड़क पर फैलाया था। दस बज गए, दस बजे के बाद रात को घर पहुँचा। दस से ग्यारह बजे तक पहुँचने के बाद घर पे जब भी पहुँचा मैं, एक घंटा जो दुकान का जितना हिसाब किताब होता है, जो कैश होता है, वो सब इकट्ठा करना, गिनना, करते करते ग्यारह साढ़े ग्यारह बज जाते हैं। साढ़े ग्यारह बजे खाना लगता है, खाना टीवी देखता हूँ, खाना खाता हूँ, साढ़े बारह पौने एक बज जाते हैं। फिर सुबह नौ बजे उठता हूँ। बताइए कहाँ वक्त है मेरे पास? आप बता दीजिए ना कहाँ वक्त है। मैंने कहा मैंने आपसे कहा था कि एक घंटा आप निकाला करें, तो उन्होंने कहा निकाल के दिखा दो मेरे टाइम टेबल में, कहीं एक घंटा निकलता हो तो, एक मिनट भी नहीं निकल रहा। मैंने कहा आप अगर दुकान सात बजे बढ़ा दे तो? उन्होंने कहा कैसे बढ़ा दे, अजीब बात करते हैं आप, ग्राहक ही तब शाम को आते हैं। तो मैंने कहा सुबह दो बजे खोल दीजिए। तो उन्होंने कहा ये भी नहीं हो सकता, फिर तो ग्राहक सारे चले जाएंगे बाजार में, ये अफवाह फैल जाएगी इसकी दुकान बंद हो गई है। अब मैंने उनसे पूछा कि आप सात बजे तक, सुबह दस बजे से सात बजे तक इतना कमा लेते हैं कि आपसे गिना नहीं जाता। पक्की बात है, ऐसे बहुत से लोग हैं दुकानदार जो सुबह दस बजे से सात बजे तक के बीच में इतना कमा लेते हैं, और सात के बाद जो रुके हुए हैं वो वो उनका लोभ है, अति लोभ। कहा ना अभी गृह कार्य नाना जंजाला, इन नाना जंजालों में फंसे हुए हैं। ऐसे ही नौकरी पेशे वाले सुबह नौकरी चले गए, रात को आठ बजे घर पर आए, फिर टेलीविजन देखा, खाया पिया और सो गए। जिंदगी में वक्त ही नहीं है। तो तुलसीदास जी ने कितनी गहरी नब्ज पकड़ी है इन लोगों के, और क्या कहते हैं, गृह कारज नाना जंजाला ते अति दुर्गम शैल विशाला। ये जो जंजाल इन्होंने पाले हुए हैं, ये पहाड़ के समान जंजाल, इनको दूसरे पार ही नहीं जाने देते, क्योंकि ये कभी उस पहाड़ को चढ़ ही नहीं पाते, वो सदा बढ़ता ही रहता है। इसे कहते हैं विषय वासना। अक्सर लोग मेरे से पूछते हैं ना कि विषय वासना का मतलब क्या है। ये है विषय वासना।
कि सुबह दस बजे से रात के बारह बजे तक सिर्फ दुकान के ही काम में लगे हुए हैं, यानी पैसा कमाने में ही लगे हुए हैं सिर्फ, और कुछ नहीं। पैसा ही होकर रह गए हैं और कुछ नहीं। किसी ऐसे के पास नहीं बैठना कि जहां से सच में राम नाम के अमृत की दो बूंद उनकी जीभ पर गिर सके। और ऐसे लोगों से पूछो तो कहते हैं हम बड़े दान धर्म करते हैं, हमने कितनी धर्मशालाएं बनवाई हुई हैं, जाके देख लो जगह जगह हमारे नाम के पत्थर लगे हुए हैं, क्या क्या नहीं हमने करवाया, हम इतना दान धर्म करते हैं। मन उनका उनको बरगला देता है, बहका देता है, और मन के बहकावे में आ जाते हैं कि कुछ लाख रुपए दान धर्म में लगा दिए, अखबारों में सुर्खियां बन गई, खबरें आ गई, लोगों ने मालाएं डाल दी गली में, तृप्ति हो गई कि हम तो भक्त हैं, भक्ति में हैं। और ऐसे लोग भी जो इनके पास आते हैं वो भी इनको भगत जी कहते हैं कि आओ भगत जी, तो बड़े खुश हो जाते हैं कि हम तो भक्ति कर रहे हैं। तो कुछ लाख रुपए देकर इनका मन इनको सेटिस्फाई कर देता है, सर्टिफिकेट दे देता है कि अब आपको भक्ति करने की ज़रूरत नहीं है, कोई सत्संग करने की ज़रूरत नहीं है, आप स्वयं सिद्ध भगत हैं। तो ये तुलसीदास जी ने कितना सुंदर चित्र खींचा है विषय वासनाओं से घिरे व्यक्तियों का, और जो श्री राम की भक्ति में पगे हुए, डूबे हुए रसलीन भक्त हैं उनका, दोनों का है।
सप्त प्रबंध सुभग सोपाना, ज्ञान नयन निरखत मन माना। रघुपति महिमा अगुण आबादा, बरनब सोई बर बारी अगादा। राम सिय जस सलिल सुदासम, उपमा बीच बिलास मनोरम। पुरइन सगन चारु चौपाई, जुगति मंजु मनि सीप सुहाई। छंद सरोठा सुंदर दोहा, सोई बहुरंग कमल कुल सोहा। अर्थ अनूप सुभाव सुभाषा, सोई पराग मकरंद सुबासा। सुकृत पुंज मंजुल अलिमाला, ज्ञान विराग विचार मराला। धुनि कवित गुण जाति, मीन मनोहर ते बहु भांति। अर्थ धर्म कामादिक चारी, कहब ज्ञान विज्ञान विचारी। नवरस जप तप जोग विरागा, ते सब जल चर चारु तरागा। सुकृति साधु नाम गुण गाना, ते विचित्र जल बिहग समाना। संत सभा चहु दिशि अवराई, श्रद्धा ऋतु बसंत सम गाई। भगति निरूपण विविध विधाना, क्षमा दया दम लता बिताना। सम जम नियम फूल फल ज्ञाना, हरिपद रति रस वेद बखाना। ओरऊ कथा अनेक प्रसंगा, ते सुख पिक बहु बरण विहंगा। पुलक बाटिका बाग बन, सुख सुबिहंग बिहारू। माली सुमन स्नेह जल, सींचत लोचन चारू। राम भगति सुर सरितई जाई, मिली सुकीरति सरजु सुहाई। सानुज राम समर जसु पावन, मिलऊ महांदु सोन सुहावन। जुग बिच भगति देव दुनि धारा, सोहति सहित सुबिरति विचारा। त्रिविध ताप त्रासकति मुहानी, राम स्वरूप सिंधु समुहानी। मानस मूल मिली सुर सरीही, सुनत सुजन मन पावन करीही। बिच बिच कथा विचित्र विभागा, जनु सरि तीर तीर बन बागा। उमा महेश विवाह बराती, ते जल चर अगणित बहु भांति। रघुबर जन्म आनंद बधाई, भंवर तरंग मनोहर ताई।
बाल चरित चहु बंधु के, बनज विपुल बहुरंग। निपरानी परिजन सुकृत, मधुकर बारि विहंग। अब शिव पार करो मेरी नैया। ओ घट घाट अगाध महाजल, बल्ली लगे न खेवैया। बारी बरोबर बारी रहो है, तापर अति पुरवैया। अब शिव पार करो मेरी नैया। थर थरात कंपत हिय मोरो, शिव की देत दुहैया। देवी सहाय प्रभात पुकारत, शिव पितु गिरजा मैया। अब शिव पार करो मेरी नैया। अब शिव पार करो मेरी नैया। जे गावैये चरित संभारे, ते यही ताल चतुर रखवारे। सदा सुनई सादर नर नारी, ते सुर बर मानस अधिकारी। अति खल जे विषय बग कागा, एहि सर निकट न जाई अभागा। सनबुक बेक सेवार समाना, इहाँ न विषय कथा रस नाना। तेहि कारण आवत ही हारे, कामी काक बलाक विचारे। आवत एहि सर अति कठिनाई, राम कृपा बिनु आई न जाई। कठिन कुसंग कुपंथ कराला, तिनके बचन बाग हरि ब्याला। गृह कारज नाना जंजाला, ते अति दुर्गम शैल विशाला। बन बहु विषम मोह मद माना, नदी कुतरक भयंकर नाना।
जे श्रद्धा संबल रहित नहीं संतन कर साथ। तिन कहु मानस अगम अति, जिनहि न पिरै रघुनाथ। मनवा राम नाम रस पीजे। मनवा राम नाम रस पीजे। राम नाम रस पीजे मनवा, राम नाम रस पीजे। राम नाम रस पीजे। मनवा राम नाम रस पीजे। तज कुसंग संग संग बैठ नित, हरि चर्चा सुन लीजे। तज कुसंग सतसंग बैठ नित, हरि चर्चा सुन लीजे। हरि चर्चा सुन लीजे। मनवा राम नाम रस पीजे। मनवा राम नाम रस पीजे। जो कर कष्ट जाई पुनि कोई, जातई नींद जुड़ाई होई। जड़ता जाड़ विषम उर लागा, गयो न जन पाव अभागा। करि न जाई शर्म जन पाना, फिर आवई समेत अभिमाना। जो बहोरी को पूछन आवा, सर निंदा करि ताहि बुझावा। सकल बिगन व्यापई नहीं तेही।
राम सुकृपा बिलोकहि जेहि, सोई सादर सर मज्जन करई, महाघोर त्रय ताप न जरई। ते नर ये सर तजई न काऊ, जिनके राम चरण भल भाऊ। जो नहाई चह एहि सर भाई, सो सतसंग करऊँ मन लाई। असमानस मानस चख चाही, भई कवि बुद्धि विमल अवगाही। भयो हृदय आनंद उछाहू, उमगेउ प्रेम प्रमोद प्रभाहू। चली सुबग कविता सरिता सो, राम विमल जस जल भरिता सो। सरजू नाम सुमंगल मूला, लोक वेद मत मंजुल कूला। नदी पुनीत सुमानस नंदनी, कलिमल तृण तरु मूल निकंदनी। श्रोता त्रिविध समाजपुर, ग्राम नगर दोहु कूल। संत सभा अनुपम अवध, सकल सुमंगल मूल। तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदास मन काहे को करे। तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदास मन काहे को करे। काहे को करे रे, काहे को करे, काहे को करे रे, काहे को डरे। तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदास मन काहे को करे। नैया तू कर दे प्रभु के हवाले, लहर लहर हरि आप संभाले।
नैया तेरी राम हवाले, लहर लहर हरि आप संभाले। हरि आप ही उठावे तेरा भार, उदास मन काहे को करे। तेरा राम जी करेंगे बेड़ा पार, उदास मन काहे को करे। उदास मन काहे को करे।